जय हिंद मेरे सभी प्यारे साथियों को, मैं हूं राहुल जायसवाल और आप देख रहे हैं बिहार बोर्ड का number one यूट्यूब channel real knowledge world. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपका Class 10th की सब्जेक्ट आपका संस्कृत के सेकेंड लेसन द्वितीय पाठ, द्वितीय पाठ पाटलिपुत्रवैभवम् के बारे में। इससे पहले आपका प्रथम पाठ मंगलम के बारे में बताया गया था, ठीक है। अगर वह वीडियो आपने देखे तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं, जिसका लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और सबसे पहले बता दें कि संस्कृत का जो है, संस्कृत के किस टॉपिक से कितना क्वेश्चन पूछा जाता है, इसका भी वीडियो बनाया गया है, ठीक है। क्योंकि आप जिस विषय की तैयारी कर रहे हैं उस विषय के बारे में आपको पहले मालूम होना चाहिए कि कौन से टॉपिक से कितना क्वेश्चन आता है। तो उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपका किताब से कितना क्वेश्चन पूछा जाता है और जो है व्याकरण से कितना क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको एक कमेंट करके बताना है, ठीक है, कि इस पाठ को पढ़ाने के बाद क्या इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज लाया जाए या नहीं लाया जाए। patliputra Vaibhav पढ़ाने के बाद क्या इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज लाया जाए या नहीं लाया जाए, आपको कमेंट करके बताना है। जिस प्रकार हमने मंगलम पाठ का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखा था, सब्जेक्टिव के बाद ऑब्जेक्टिव, उसी प्रकार यहाँ भी आपको कमेंट करके बताना और लाइक वीडियो को जरूर करना है, ठीक है। और एक आपके लिए गुड न्यूज़ है क्योंकि आपका जो है रियल वर्ल्ड का एक और न्यू चैनल, ठीक है, ओपन किया गया है जिसका नाम है GK GS academy. GK GS academy, उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें क्योंकि वहां भी आपको इस तरह का वीडियो मिलता रहेगा, ठीक है। तो बस वीडियो को अब स्टार्ट किया जाए। patliputra Vaibhav, patliputra Vaibhav, यहाँ भी पाटलिपुत्र जो है वह पटना का पुराना नाम है, ठीक है। और वैभव का मतलब होता है संपदा। क्या होता है? संपदा। और पाटलिपुत्र जो है पटना का पुराना नाम है। पटना को और पुराने नाम से जाना जाता था, जैसे कुसुमपुर या पुष्पपुर, ये आपका पाटलीग्राम, ये सब जो है पटना का पुराना नाम है। इस पार्ट में हम बात करेंगे पटना के वैभव के बारे में, ठीक है, कि इसका जो है महत्व क्यों रहा है प्राचीन काल से, इसका इतिहास क्या रहा है, राजनीतिक धार्मिक क्षेत्र में इसका क्या विशेषता रहा है, ठीक है, और यहाँ पे कौन कौन सा विदेशी यात्री जो है आए हुए थे, उसके बारे में हम जानकारी हासिल करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्राचीनेषु भारतीयेषु नगरेष्वन्तं पाटलिपुत्रम अनुगंगम वसिद्विचित्रम महानगरम बभुआ। प्राचीनेषु मतलब प्राचीन काल में, भारतीयेषु यानी भारत, भारतीय नगरेषु यानी भारतीय नगरों में, प्राचीन काल में भारतीय नगरों में पाटलिपुत्र ग्राम जो है गंगा यानी गंगा के किनारे, ठीक है, गंगाया, गंगाय वस्य चित्र महानगरम बभुआ, यानी पटना जो है वह आपका प्राचीन काल में जो गंगा के किनारे जो है क्या हुआ, अब हुआ यानी पभुआ हुआ, इनका इसका विस्तार हुआ, महानगर के रूप में ये उद्भव हुआ। यहाँ पे बभुआ जो लिखा हुआ इसका मतलब होता है उद्भव होना, ठीक है, उद्भव होना।
तद्विषये दामोदर गुप्त नाम कव्य कुटनिमताख्य काव्य कथयति, ठीक है। और इसके विषय में दामोदर गुप्त नाम के कवि जो है, जो अपने पुस्तक जो है, ठीक है, कुटनिमताख्य, कुटनिमताख्य काव्य में ये बोला हुआ है, क्या बोला हुआ है देखिए, अस्ति महितिलकम सरस्वती कुलगृहम महानगरम नामना पाटलिपुत्रम परिभूत पुरंदम स्थानम। अस्ति मतलब होता है, महितिलकम का मतलब होता है पृथ्वी, ठीक है, और तल मतलब क्या होता है आपका पृथ्वी का तल। सरस्वती कुलगृहम यानी सरस्वती का घर, ठीक है, महानगरम, नामना मतलब नाम, जिसका नाम क्या है, पाटलिपुत्र है, परिभूतपुत्र स्थानम, ठीक है, परिभूतपुत्र स्थानम, परिभूत का मतलब क्या होता है आपका, जो पूर्व मतलब होता है क्या, इंद्र, ठीक है, और स्थानम का मतलब क्या होता है, जगह। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि प्राचीन काल में, ठीक है, जो आपका नगर था पटना, उसे जो है सरस्वती का कुल गृहम कहा जाता था, और जो कहा जाता था उसका नाम क्या था, पटना था, पाटलिपुत्रम था। जो आपका इंद्र के, इंद्र यानी जो है स्वर्गलोक, यानी स्वर्गलोक के जो आ, जो स्वर्गलोक का क्या होता है आपका आसन जो होता है स्वर्गलोक, उससे भी क्या था, काफी सुंदर था, ठीक है। उसकी तुलना पटना की तुलना की गई है स्वर्गलोक से की गई है। अगला देखा जाए, इतिहासे श्रूयते यत्र गंगायास्तीरे बुद्ध काले पाटलिग्राम स्थित आसीत्। इतिहासे श्रूयते या इतिहास में सुना जाता है, यत यह गंगायास्तीरे, यह गंगा के किनारे, बुद्ध काले मतलब बुद्ध के समय, पाटलिग्राम स्थित अस्ति आसीत्। इतिहासों में सुना जाता है कि जो आपका पटना है वह गंगा के किनारे, गंगा के किनारे बुद्ध काल के समय जो स्थित था, ठीक है, और आज भी है। यत्र, यत्र च भगवान बुध, बुध बहुकृत्वा समागत। यत्र, यत्र मतलब क्या होता है, यहाँ, ठीक है, सॉरी फ्रेंड्स, यत्र मतलब होता है जहाँ, यत्र मतलब होता है जहाँ, और तत् मतलब होता है वहाँ, ठीक है। जहाँ भगवान बुद्ध, बहुकृत मतलब होता है बहुत बार, बहुकृत मतलब होता है बहुत बार आए, जहाँ भगवान बुद्ध बहुत बार आए हुए थे। तेन कथादित आसित, तेन कथित आस, कथितम आसित यद ग्रामस्य, यद ग्रामस्य महानगरम भविष्यतु किंतु कलहस्य अग्निदहस्य जलपुरस्य च भयात सर्वक्रांतम भविष्यति। वे भगवान बुद्ध क्या बोले थे, वे बोले थे कि ये जो आपका नगर है यानी ये जो ग्राम है आपका, ठीक है, देखिए पहले बोला था पाटली ग्राम ही बोला जाता था, ठीक है, पटना को। ये जो आपका ग्राम है भविष्य काल में, भविष्यति, भविष्य काल में जो है महानगर के नाम से जाना जाएगा, किंतु यहाँ पे कलहस्य मतलब हमेशा झगड़ा होता रहेगा, ठीक है, हमेशा जो है कभी भी एकता नहीं रहेगा, हमेशा झगड़ा कलहस्य होता रहेगा। अग्नि दहस्य यानी आग दहन, यानी आग जो आग लगा होगा हमेशा। जल पुरस्य यानी बाढ़ का हमेशा खतरा रहेगा। भयात सर्वक्रांता भविष्य, और ये जो है आपका आग का, झगड़ा का और जो है बाढ़ का हमेशा खतरा जो है इस पर मंडराते रहेगा। और आज आप देख सकते हैं, आज जो है मतलब अभी फिलहाल जो है आपका का पटना में बाढ़ जो आया हुआ है, ठीक है, ये भी आप जान सकते हैं। यानी ये जो है भगवान बुद्ध पहले ही बोल चुके थे।
कलांतरेम पाटलिग्रामा एवं पाटलिपुत्र स्मृति कथयति, और कलांतरिन बाद में ही, ठीक है, कलांतरिन बाद में ही ये यही जो आपका पाटलिग्राम है वह क्या कहलाया, पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र के नाम से प्रसिद्ध हुआ। चंद्रगुप्त मौर्यस्य काले अस्य नगरस्य शोभा रक्षा व्यवस्था च अतीत उत्कृष्ट आसीत्। चंद्रगुप्त मौर्य के शासन काल में इस नगर का जो रक्षा व्यवस्था था वह काफी अच्छा था, अति उत्कृष्ट था, बहुत ही अच्छा था। यूनान राजदूत मेगास्थीन, यूनान राजदूत मेगास्थनीज स्व स्मरणेषु निरूपयति। इसका जो उच्चारण जो क्या, इसका जो उल्लेख किया हुआ है, इसके बारे में जो बताया हुआ आपका यूनान के राजदूत बताए हुए कौन, कौन है, तो मेगास्थनीज। इसका नाम है क्या हो, मेगास्थनीज नाम है। और मेगास्थनीज का एक पुस्तक है जिसका नाम है इंडिका। क्या है, इंडिका, उसी में वे बताए हुए हैं, ठीक है। अस्य नगरस्य वैभवम प्रियदर्शिना अस्य समय सूत्राम समृद्धम। इस नगर की जो शोभा था, जो वैभव था, प्रियदर्शिना, प्रियदर्शिना जो है अशोक को प्रियदर्शिना कर कर संबोधित किया जाता था। जो अशोक महान सम्राट थे उनको प्रियदर्शिना भी कहकर संबोधित किया जाता था। तो क्या बोल रहे हैं कि इस नगर का जो वैभव था, जो संपदा था, वह आपका अशोक के समय बहुत ही अच्छा, सूत्राम समृद्ध बहुत ही अच्छा था, बहुत ही सुंदर था, ठीक है। अगला देखा जाए, बहुकालम पाटलिपुत्रस्य प्राचीन सरस्वती परंपरा प्रवर्तत इति राजशेखर स्वकवि मानसा नाम के कवि शिक्षा प्रमुख ग्रंथम सादर स्मृति। बहुकालम मतलब बहुत समय, ठीक है। पाटलिपुत्र से मतलब पाटलिपुत्र का प्राचीन जो है सरस्वती परंपरा प्रवात, यानी जो है प्राचीन काल में, ठीक है, बहुत कालों तक आपका जो पटना था वो आपका सरस्वती परंपरा यानी विद्या के ग्रहण के लिए काफ़ी आपका फेमस था। और इति इसके बारे में जो है ना राजशेखर, राजशेखर स्वकव्यायी मानसा, वह अपने पुस्तक कव्यायी मानसा में क्या किए, बताए हुए थे। और सादर ग्रंथे स्नान करके बताए हुए कि वह सादर पूर्वक बताए हुए हैं किसके बारे में, पटना के बारे में। तो यहाँ पे देखिए, अत्रोपर्श वर्ष विहाव पाणिनि पिंगल विह व्यांगडे वरुचि पित्यांग पिता क्या है आपका पितंजलि इह परिचित ख्याति पूज्यम। अत्रो जहाँ आपका, ठीक है, जहाँ अत्र जहाँ वर्ष वर्ष विह, वर्ष वर्ष विह मतलब वर्षों वर्षों तक पाणिनि पिंगल विह, यानी पाणिनि और पिंगल, पाणिनि को आप जानते हैं, पाणिनि क्या है आपका अष्टाध्यायी के लेखक है, ठीक है, अष्टाध्यायी के लेखक है। और अष्टाध्यायी क्या है आपका संस्कृत व्याकरण का प्रथम पुस्तक है, ठीक है। और पिंगल को भी आप जानते होइएगा, पिंगल, ठीक है, ये आपका छंद के लेखक थे, छंद लिखे हुए पिंगल। और छंद के द्वारा ही क्या करते हैं हम लोग दोहा को अलग अलग बांट सकते हैं। व्यंगी जहाँ पे आपका जो है पाणिनि, पिंगल, आपका आ, क्या पतंजलि, पतंजलि को तो आप जानते होइए क्योंकि पतंजलि का नाम तो हमेशा सुनते हुए क्योंकि रामदेव बाबा, ठीक है, इनका नाम सुने होइएगा पतंजलि, जिनके कारण काफ़ी ये फेमस हो चुके हैं पतंजलि जो है। और इन्होंने क्या किया यहाँ पे परीक्षा यानी परीक्षा दिए या उनका विशेषता हुआ या उनका परीक्षा हुआ, ख्याति मुझे यहाँ से भी जो है ज्ञान अर्जित किए, ठीक है, यहाँ पे ये सब सारा का सारा जो है ज्ञान अर्जित किए हुए थे।
अगला है कतिपयेषु प्राचीन ग्रंथ संस्कृत ग्रंथेषु पुराणेषु पाटलिपुत्रस्य नामान्तरं पुषमपुरम कुसुमपुरम वा प्राप्यते। कतिपयेषु, ठीक है, कति मतलब कितने, पशु मतलब पदों में, ठीक है, कितने प्राचीन ग्रंथ, कितने प्राचीन ग्रंथों में और पुराणेषु पुराण पुराणों में पाटलिपुत्र का जो नाम है वह पुसुमपुर और कुसुमपुरम वा मतलब होता है अथवा, अथवा यानी पुसुमपुरम अथवा कुसुमपुरम मिलता है, ठीक है। बहुत सारे पुराने ग्रंथों में आपका संस्कृत ग्रंथों में जो है ना क्या मिलता है, पटना का नाम पुसुमपुर मिलता है, कुसुमपुर भी मिलता है। अनेन ज्ञाते यत् नगरस्य समीपे पुष्पानाम, पुष्पानाम देखिए यहाँ पे समझिए, पुष्पानाम बहुल उत्पादनम भवति सम। अनेन ज्ञाते यानी यह ज्ञात होता है कि यत मतलब जहाँ जो है, यहाँ जो है आपका नगर से, इस नगर में के समीप में पुष्पानाम यानी पुष्पों का, कौन से पुष्पों का, तो आपका जो है कौन सा, कमल, ठीक है, पुष्पों का जो है क्या होता है, बहुत ज्यादा बहुल उत्पादनम भवति सम, बहुत उत्पादन होता था। यहाँ पे देखिए अगर जो है आपका वर्तमान काल की क्रिया में अगर सम प्रत्यय लगा दिया जाए तो वह चला जाता है वो भूतकाल में, तो वहां पे उत्पादन होता था, ठीक है। पाटलिपुत्र मिति शब्दो अपि पाटलिपुष्पानाम पुतलिक रचना कर्मे आश्रित्य प्रचलित। अब पाटलिपुत्र जो आपका ये शब्द जो है, ये शब्द, ये शब्द भी जो है पाटल पुष्प यानी पाटल पुष्प जो है, पाटल मतलब क्या होता है, फूल, कमल का फूल, ठीक है, पाटल मतलब फूल, और पुष्पा नाम पाटल के पुष्पों के द्वारा पुतलिका रचित है, जो पुतली बनाया जाता था, जो खिलौना बनाया जाता था, जो पुतली बनाया जाता था, उसी के नाम पर जो आपका आश्रित है क्या, पाटलिपुत्र का नाम। यानी कि पटना में बहुत ज़्यादा फूल का उत्पादन होता था और उसी फूल का जो है पुतली बनाया जाता था, पुतलिका, ठीक है, पुतलिका बनाया जाता था, ठीक है, और उसी पर आपका जो नाम आधारित है क्या, पाटलिपुत्र जो आपका नाम आधारित है पटना का। शरतकाले नगरे अस्मिन् कौमुदी महोत्सव इति महान समारोह गुप्त शासन काले अति प्रचलित। और देखिए शरत काल में, शरत काल में इस नगर में आपका एक कौमुदी महोत्सव जो है बहुत ही आ, बहुत ही एकदम मन से मनाया जाता था, बहुत ही लगन से मनाया जाता था और ये काफ़ी फेमस था, ठीक है। आपका कौन से काल में, तो शरत काल में मनाया जाता था। और ये आपका किस के शासन काल में, तो आपका गुप्त वंश के शासन काल में जो ये काफ़ी आपका फेमस हुआ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा प्रचलित था कौमुदी महोत्सव, ठीक है। तत्र सर्वे जना, तत्र सर्वे जना आनंद मग्न अभवन, जहाँ जो है तत्र मतलब वहाँ जो है जो आपका सभी जो लोग है वह आनंद मग्न हो जाते थे और पूरे आनंद मग्न के साथ कौमुदी उत्सव मना, मनाया करते थे। और कैसे मतलब संप्रति कैसा, तो दुर्गा पूजा अवसरे तादृश एवं समारोह दृश्यते। जिस प्रकार हम लोग दुर्गा दुर्गा जो है सॉरी फ्रेंड्स दुर्गा पूजा में जिस प्रकार हम लोग जो देखते हैं क्या आपका समारोह देखते हैं, जो दृश्य देखते हैं, उसी प्रकार जो है आपका कौमुदी उत्सव मनाने के समय जो है आपका दृश्य उत्पन्न होता था। अगला, कालचक्रवशाद यद्यपि मध्यकाले पाटलिपुत्रम वर्षहर्मिति जीर्ण अद्भुतम, लेकिन काल चक्र यानी काल चक्र यानी समय बदलने के कारण, समय क्योंकि हर समय एक जैसा नहीं रहता है, क्योंकि समय बदलने के बाद जो है मध्यकाल के समय पटना का जो आपका स्थिति था वर्षों सहर्ष, वर्ष सहर्ष मतलब होता है हजार, हजारों वर्ष तक क्या था, जीर्णो अर्धाप यानी क्या था, बहुत ही जर्जर हो चुका था। मध्यकाल में हजारों वर्षों तक जो था आपका, आपका क्या था, पटना का जो स्थिति था वह काफी जर्जर हो चुका था, ठीक है। तस्य संकेत अनेकेषु संस्कृत ग्रंथेषु मुद्रा राक्षसेषु लभ्यते, जिसका संकेत अनेक ग्रंथों में, जिसका संकेत अनेक साहित्य ग्रंथों में दिया गया है, जिसमें आपका एक मुद्रा राक्षस, मुद्रा जो राक्षस है इसमें भी आपको ये इसके बारे में मिलता है कि पटना जो है प्राचीन मध्यकाल में जो है हजारों वर्षों तक क्या हुआ था, जर्जर स्थिति में रहा था। और यहाँ पे एक चीज़ बाबू, सॉरी सॉरी फ्रेंड्स, एक चीज़ आप यहाँ पे याद रखिएगा कि मुद्रा जो राक्षस है उसका जो आपका लेखक वह कौन है, विशाख दत्त। कौन है, विशाख दत्त, ये आप याद रखिएगा। अगला, मुगल वंश शासन काले अस्य नगर से समृद्ध हो जाता, लेकिन देखिए हर समय बोला जाता है कि हर समय जो है एक समान नहीं रहता है। मुगल वंश के शासन काल में इस नगर का जो है क्या हुआ, फिर से जाकर उद्धार हुआ, फिर से जो है मुगल वंश के शासन काल में इस नगर का उद्धार हुआ। किस नगर का, तो पटना का। आंगल शासन काले च पाटलिपुत्र से सुतराम विकास हो जाता, लेकिन आंगल शासन काल में, आंगल शासन काल होता क्या है, आंगल जो है आंगल बोला जाता है, ठीक है, संस्कृत में अंग्रेज को बोलता है आंगल, अंग्रेज हुआ, आंगल का मतलब होता है अंग्रेज, ठीक है। तो अंग्रेजों के शासन काल में पाटलिपुत्र का जो विकास था सुतराम संवेदनम, यानी बहुत ज्यादा विकास हुआ आपका किसके, तो अंग्रेज के शासनकाल में। और ये बिल्कुल सही भी है क्योंकि आप जानते हैं जो आपका पटना जो है, पटना में बहुत सारा जो आप कॉलेज दिखेगा, यूनिवर्सिटी दिखेगा या न्यायालय दिखेगा, तो वह जो है आपका बहुत सारा जो है अंग्रेजों के समय ही बना हुआ, ठीक है। और जो कुछ बना हुआ है ना, सच में बोला जा रहा है कि जो कुछ बना हुआ है ना वह काफ़ी जो है स्ट्रांग बना हुआ है, ठीक है, काफ़ी जो स्ट्रांग बना हुआ है अंग्रेजों के समय में। नगरमिदम मध्य काले एवं पटनेति नामना प्रसिद्धम प्रसिद्धम आगत, लेकिन यही जो आपका नगर है मध्यकाल के समय पटनेति, पटनेति मतलब पटना, पटन प्लस इति, पटना प्लस इति, पटना प्लस इति, यही जो नगर है मध्यकाल में आपका जो है पटना के नाम से क्या हुआ, प्रसिद्ध हुआ, ठीक है। अयम च शब्द पतन मिति शब्दात निकलता, और यह जो आपका शब्द है पतन मिति शब्द से बना हुआ, पतन मिति, पतन मिति शब्द से जो है ये आपका बना हुआ है क्या, पटना। पटना जो शब्द है वह पतन मिति शब्द से बना हुआ है। अब देखिए पतन शब्द से क्यों बना, क्योंकि पतन देखिए पहले जो था आपका पटना में बंदरगाह था, ठीक है, और बंदरगाह को पत्तन बोलते हैं, लेकिन अंग्रेज जो है क्या बोलते हैं इसको पट्टन पट्टन बोलते बोलते ये क्या बोलना शुरू कर दिया, पटना बोलना शुरू कर दिया, ठीक है। तो पत्तन से ये क्या बन गया, पटना बन गया। नगरस्य पालिका देवी पट्टन देवी अधापि पूजते, और नगरस्य पालिका देवी पटन देवी अध्यापी पूजते, और इस नगर का जो आपका जो देवी है, जो देवी है जिसके बोलते हैं पटन देवी, वह आज भी, अधपी मतलब होता है आज भी, अध मतलब होता है आज, अपी मतलब होता है भी, आज भी जो है पूजे जाते हैं। संप्रति, संप्रति पाटलिपुत्रम अति विशालम वर्तते बिहार राज्यस्य राजधानीम चास्ति। और संप्रति, संप्रति मतलब आजकल जो है आपका जो पटना हुआ काफी विशाल हो गया, ठीक है, पटना जो है सचमुच काफी विशाल हो चुका है। और इस समय वर्तते, इस समय जो है आपका ये पटना जो है बिहार राज्य की क्या है, राजधानी है, ठीक है। चास्ती, यहाँ पे चास्ती नहीं समझिएगा, ये आपका च प्लस अस्ति, ठीक है, च प्लस अस्ति क्या बना दिया गया, चास्ती, यानी इस, इस समय जो आपका जो पटना है वह बिहार राज्य की राजधानी भी है। अनुदिनम नगरस्य विस्तारम भवति, अनुदिन का मतलब होता है प्रतिदिन, लगातार। जो आपका जो ये नगर है वह अनुदिन इसका विस्तार क्या हो रहा है, होता जा रहा है, ठीक है, बहुत ही मतलब होता है। इसका जो नगर, इस नगर का जो है प्रतिदिन क्या हो रहा है, विस्तार हो रहा है। अश्वस्य उत्तर दिशायाम गंगा नदी प्रवहति, और इसके उत्तर दिशा में जो है गंगा नदी जो है प्रवहति यानी बहती है इसके उत्तर दिशा में। ये आप याद रखिए, सारा सारा जो है आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन रहा है। तस्य उपरि गांधी सेतु नाम एशिया महादेश से दीर्घतम सेतु कियत् रेल सूत्रपति निर्मित मानो वर्तते। तस्य जिसके ऊपर जो है, ऊपर जिसके ऊपर जो है आपका क्या है, गांधी सेतु नाम, यानी गांधी जो सेतु है, गांधी जो पुल है, गांधी सेतु पुल, वह एशिया महादेश का सबसे दीर्घतम, सबसे बड़ा पुल है, ठीक है, एशिया महादेश का सेतु। कि रेल स्नापन निर्मित मानव वर्तते, और जो है रेल का भी कार्य जो है चल रहा है। तो ये आपका कब का बात किया जा रहा है, बहुत पहले का बात किया जा रहा है, जो इस जब इस पार्ट को रचा गया तो उस समय का बात किया जा रहा है, ठीक है। अभी तो हो चुका है पूरी तरह से कंप्लीट, क्योंकि वहाँ पे चलता भी है, ठीक है। तो यहाँ पे जो बोला जा रहा है कि वहाँ पे रेल का भी काम हो रहा था, ठीक है। नगरे अस्मिन उत्कृष्टा, नगरे अस्मिन उत्कृष्ट यानी वहाँ पे कौन कौन सा चीज़ आपके लिए देखने लायक है। नगरे अस्मिन उत्कृष्ट संग्रहालय, उच्च न्यायालय, सचिवालय, गोलगृहम, तारामंडलम, जैविक उद्यानम, मौर्यकालिक अवशेष, महावीरम मंदिरम उदितते दर्शनिका संति। और वहाँ पे जो है आपका उत्कृष्ट जो आपका देखने लायक जो स्थान है वह संग्रहालय है, उच्च न्यायालय है, सचिवालय है, गोलगृहम भी है, तारामंडल है, जैविक उद्यान है, मौर्यकालिक अवशेष, मौर्य के काल का जो समय का जो अवशेष बचा है वो भी आपके लिए देखने लायक है, और महावीर जी का जो मंदिर है वो भी आपके लिए दर्शन लायक है, ठीक है। प्राचीन पटना नगरे सिख संप्रदाय पूजनीय स्थल स्थलम दसमो गुरु दसमो गुरु गोविंद सिंह से जन्म स्थानम गुरुद्वारती नामना प्रसिद्ध वर्तते। और प्राचीन जो आपका पटना नगर है वह सिख संप्रदाय की पूजनीय स्थल के रूप में भी जाने जाते हैं, क्योंकि वहां पे आपका जो पटना में क्या हुआ था, सिखों के दसवें गुरु, ये आप याद रखिए क्योंकि ये सारा सारा जो आपका ऑब्जेक्ट क्वेश्चन बता रहे हैं हम, सिखों के दसवें गुरु जो सिख थे उनके दसवें गुरु का क्या नाम था, गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह उनका दसवें गुरु का नाम है, ठीक है। इनका जो जन्म हुआ था आपका पटना में हुआ था, ठीक है। और वहाँ पे आपका जो है पटना में ये काफ़ी फेमस है, इनका गुरुद्वारा है, ठीक है, ये काफ़ी फेमस है, आप वहाँ भी जाकर इसे देख सकते हैं, क्योंकि गुरुद्वारा में जो है आपको जो है भोजन खिलाया जाता है। तत्र देशस्य, तत्र देशस्य तीर्थगान, तीर्थयात्रीन दर्शनम यान्ति। और तत्र मतलब वहाँ जो है अपने देश के जो जितने भी तीर्थ यात्री है दर्शन के लिए क्या करते हैं, प्लान करते हैं, वहाँ पे जाते हैं। वहाँ पे ये सारा सारा जो है देखने लायक स्थान। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि आप लोग लाइक में कंजूसी करते हैं, दबा के लाइक कीजिए, ठीक है, ताकि हम लोगों को वीडियो बनाने का और ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाए और आप लोगों को क्या करें, वीडियो बनाते रहें। अगला देखा जाए, पाटलिपुत्रम प्राचीन कालात् अधावधि विभिन्नेषु क्षेत्रेषु वैभवं धारयन्ति सर्वं संकलित रूपेण संग्रहालय दर्शनीयमिति। एवं यानी इसी प्रकार जो है आपका पाटलिपुत्र जो है प्राचीन काल से जो है अधावधि यानी लगातार समय के साथ जो है विभिन्न क्षेत्रों में लगातार क्या अपना वैभव दिखाते रहा है, यानी संपदा अपना धारण करते रहा है, ठीक है। और ये सभी जगह ये अपना जो है रूप अपना धारण कर चुका है। यहाँ पे जो आपका देखने लायक हुआ संग्रहालय जो है दर्शन मिति, यहाँ पे बहुत सारा संग्रहालय है जहाँ पे आपको पटना के बारे में विशेष जानकारी हासिल करेगा, ठीक है। पर्यटन मानचित्र दृश्य नगरम नगरमिदम महत्वपूर्ण, और पर्यटन के दृष्टि से ये जो मानचित्र के दृष्टि से, पर्यटन के मानचित्र के दृष्टि से जो है ये आपका नगर काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो वहाँ पे आप पटना में जो है घूमने जा सकते हैं, आप जाइएगा, ठीक है, वहाँ पे आप जाकर पटना के बारे में और विशेष जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो आपको कमेंट में तो बताना ही है कि कौन सा जो है आपका जो है कौन सा आपको क्या करना है टॉपिक से, यानी किस टॉपिक पर आपको जो है समझ में नहीं आया, ठीक है, कौन सा टॉपिक आपको थोड़ा समझ नहीं आया वह कमेंट करके बताना है। और थोड़ा सा और आपको बताना है कि किस प्रकार कहाँ पे जो है आपको और वीडियो अच्छी तरह से बनाना चाहिए, ये आपको कमेंट करके बताना है। एक और चीज़ आपको ये कमेंट करके बताना है कि क्या ऑब्जेक्टिव का जो है क्वेश्चन लाया जाए कि नहीं लाया जाए इस पार्ट का, क्योंकि आपका सब्जेक्टिव हो गया और सब्जेक्टिव के बाद ऑब्जेक्टिव चलाया जाए कि नहीं चलाया जाए, आपको ये कमेंट करके बताना है। तो बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।